ध्यान रखने योग्य 25 ज़रूरी बातें। महिलाओं के लिए कमाल के किचन टिप्स। नंबर एक, दाल चावल पकाने से पहले साफ पानी से धोकर आधा घंटा पहले भिगोकर रख दिए जाएँ और उसी पानी में पकाया जाए तो खाना जल्दी पक जाता है और ईंधन की भी बचत होती है। नंबर दो, भटूरे के आटे में जल्दी खमीर उठाने के लिए ब्रेड के दो तीन स्लाइस चूरा करके मिलाएँ। नंबर तीन, दही खट्टा हो जाने पर उसे कपड़े में छानकर पानी निकाल लें। चाहे तो उसमें चीनी तथा सूखे मेवे बारीक काटकर हल्का सा फेंट लें और फ्रीजर में रख दें। दो घंटे बाद श्रीखंड के रूप में खा सकते हैं। चाहे तो दही का पानी निकालने के बाद उसमें थोड़ा दूध मिलाकर रायता डाल सकते हैं। नंबर चार, करी पत्ता और धनिया की पत्तियों को ताज़ा रखने के लिए उन्हें पतले कपड़े में लपेटकर फ्रिज में रखें। नंबर पाँच, दूध की मलाई को फूंक मारकर ना हटाएँ। फूंक के जरिए कीटाणु दूध में चले जाते हैं और दूध दूषित हो जाता है। नंबर छः, दूध का प्रयोग करने से पहले एक उबाल ज़रूर दिलवाएँ ताकि कीटाणु समाप्त हो जाएँ। दूध को अधिक देर तक ना उबालें, इससे उसके पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं। नंबर सात, दूध फट जाने की स्थिति में पानी और पनीर को अलग कर दें। पनीर से आटा गूंद सकते हैं या दाल चावल उस पानी में पका लें। स्वाद के साथ पौष्टिकता भी बढ़ जाती है। नंबर आठ, दो गिलास यदि एक दूसरे में फंस गए हों तो कटोरे में गर्म पानी डालकर उसमें गिलास रखें। अंदर वाले गिलास में ठंडा पानी भर दें। दोनों गिलास आसानी से अलग हो जाएँगे। नंबर नौ, सर्दियों में आसानी से दही जमाने के लिए दही में जामुन लगाने के बाद बर्तन को कैस्ट्रॉल में रख दें या फ्रिज के ट्रांसफार्मर पर बर्तन को रख दें, दही आसानी से जम जाएगा। नंबर दस, बेसन के गट्टे सख्त नहीं बने, इसके लिए बेसन गूंदते समय उसमें थोड़ा सा मोयन डालकर दही से बेसन को गूंदें। नंबर ग्यारह, किसी बोतल या स्टील के डिब्बे में सामान रखना हो और पहली चीज़ की गंध ना जा रही हो तो उस धुली हुई बोतल में एक जलती हुई दिया सलाई की तीली डालकर ढक्कन बंद कर दें। ढक्कन खोलकर पुनः बोतल को धोकर सुखा लें, गंध नहीं रहेगी। नंबर बारह, स्टील के भिगोने में दूध उबालने पर दूध अक्सर नीचे लग जाता है। दूध उबालने से पहले पतीले में थोड़ा सा पानी डाल दें। पानी उबलने के बाद दूध डालकर उबालें। नंबर तेरह, सब्जियों को धोकर काटें। बाद में धोने से उनके खनिज व विटामिन नष्ट हो जाते हैं।
नंबर चौदह, यदि दूध में खटास आने लगे और फटने का डर हो तो उसमें एक चम्मच पानी में आधा चम्मच खाने का सोडा मिला दें, दूध फटने से बच जाएगा। नंबर पंद्रह, मीठे बिस्कुटों का कुरकुरापन बरकरार रखने के लिए कंटेनर में एक चम्मच चीनी डालें और उसके ऊपर बिस्किट डालें। बिस्किट लंबे समय तक कुरकुरे रहेंगे। नंबर सोलह, चाकू पर यदि जंग लग जाए तो चाकू को प्याज से घोंप कर रखें। पंद्रह से बीस मिनट बाद निकाल कर धोएँ, चाकू साफ हो जाएगा। नंबर सत्रह, भिंडी की मसालेदार वाली सब्जी बनानी हो तो गरम मसाले को 10 मिनट के लिए इमली के पानी में डालकर रख दें। फिर इस मसाले से भिंडी बनाएं। भिंडी का रंग और स्वाद लाजवाब होगा। नंबर अठारह, घर में बाजार जैसी क्रीम बनाने के लिए मलाई को मिक्सी में चार से पाँच सेकंड तक ब्लेंड करके फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दें। नंबर उन्नीस, थोड़ी सी फ्रेश क्रीम में पिसी हुई शक्कर मिलाकर अच्छी तरह से फेंटें। इसे फ्रूट सलाद में डालें और अच्छी तरह मिलाएं। शाही फ्रूट सलाद तैयार है। नंबर बीस, खस्ता आलू पूड़ी बनाते समय आटे में सूजी मिलाने से पूड़ियाँ खस्ता बनती हैं। नंबर इक्कीस, पकोड़े बनाते समय बेसन के घोल में थोड़ा सा रिफाइंड तेल, हींग और अजवाइन डालकर अच्छी तरह फेंटें। ऐसा करने से पकोड़े तो करारे बनेंगे ही, पेट में गैस की शिकायत भी नहीं होगी। नंबर बाईस, इडली को नए अंदाज में बनाने के लिए उसमें कटी हुई सब्जियां या सब्जियों को पीसकर उसका पेस्ट मिलाकर वेजिटेबल इडली बनाएं। आपका यह क्रिएशन मेहमानों को खूब पसंद आएगा। नंबर तेईस, पाव भाजी बना रहे हैं तो सब्जी बनाते समय उसमें कॉर्न, पनीर आदि मिलाकर हेल्दी और क्रिएटिव पाव भाजी तैयार करें। नंबर चौबीस, अचार में फफूंदी ना लगे इसके लिए ज़रूरी है कि बनाते समय उसमें नमक की मात्रा आवश्यकता से थोड़ी अधिक रखी जाए और अचार पूरी तरह तेल में डूबा रहे। इससे अचार ज़्यादा दिनों तक ख़राब नहीं होता। नंबर पच्चीस, पालक पनीर बनाने के लिए पालक को उबालते समय उसमें एक टीस्पून शक्कर डालें। जब पालक पका रहे हो तो उसमें एक टीस्पून नींबू का रस डालें। इससे पालक का रंग हरा ही बना रहेगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।